हेलो दोस्तों, आपका स्वागत एक बार फिट से खुबसार्थ वर्ल के चैनल में मैं आफरीड एक बार फिट से आपका हमारे जानल में स्वागत करती हूँ आज के हमारे इस वीडियो में आपको स्किन को सफ्ट बनाने के कुछ बैतरीन तरीके बताओंगी तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं स्किन वाइट होने से ज़्यादा जरूरी है स्किन का क्लीन होना अगर आपकी स्किन फेयर है और आपके फेस पर कील, मोहा से पिंपल है तो आपकी स्किन खुबसूरत नहीं लगेगी ऐसे में चैरे को खुबसूरत कैसे बना यह जानने से पहले इस बारे में जानकारी हासल करना बहुत जरूरी है कि चैरे से धाग दबे कैसे हटाये लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को स्पुक्राइब नहीं किया है अपने स्किन टाइप के बारे में जान लें कि आपकी तुचा रूखी ड्राइ या नॉर्मल में से कौन सी है और उसी के मताबिक ही अपने लिए कोस्मेटिक का चुनाओ करें अगर आपकी स्किन ओईली है तो आप टीनन क्लियर फेश वाउस का इस्तमाल कर सकती है या ओईली स्किन के लिए बहुत अच्छा है और अगर आपकी स्किन राए है तो आप क्रीम जुक फेश वाउस का ही इस्तमाल करें वैसे तो टोनर का इस्तवाल उतना जरूरी नहीं होता लेकिन अगर आप टोनर का इस्तवाल करेंगी तो यह आपके चेहरे पर मौजूद बंद रोम छिदरियों को असानी से खोल देगा जिसकी वजह से आपके कील मुहासे फेस पर नहीं निकलेंगे इसलिए हो सके तो एक ट मौना स्कीन पर बैक्टिरिया को फला सकता है जिसकी वजह से रोम छिदरों में जलन पैदा हो सकती है इस कालर मेक अप या फेस्ट क्रीम लगाने के बाद अपने चेहरे पर बार बार हाथ ना फेरें इससे स्कीन पर ट्रैशिस निकल सकते हैं इसकीन को साफ रखनी के लिए रोज कम से कम आठ गलास पानी पिए शरीर में डिहाइडरेशन की वजह से आखों के नीचे काला पन और स्वास्त बिगड़ सकता है ऐसे में खुद को खुबसूरत बनाया रखने के लिए रोज कम से कम आठ गलास पानी पिना बहुत जरूरी है इसके साथ ही खान पान का ख संद आया होगा इसके अलावा और कोई भी बहतरीन बेटिटिप्स जानने के लिए आप हमारे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक कर सकते हैं जहां पर आप खुषरत वल्ग की ऑफिशिल साइप पर जा करके और भी बहतरीन बेटिटिप्स पर सकते हैं हमारे